दो दिन पहले ना फ्रेंड्स मैंने एक बहुत बड़ा ऑर्डर कंप्लीट किया था, जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो। ये सब कुछ मैंने एक ही दिन में बनाया था, मोर देन ट्वेल्व आवर्स टाइम लगा था। और कैसे मैंने किया था, क्या क्या किया था, सब कुछ मैंने एक वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया है। वो वीडियो अगर नहीं देखा तो ज़रूर देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। और उसी वीडियो में मैंने बताया था कि जो भी मैंने उस दिन बनाया था सबका इंडिविजुअल वीडियो भी लेके आऊँगी। तो उसी में से ही आज एक केक हम लोग बनाएंगे, पूरा प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखाऊंगी और ये केक का प्राइस एंड वेट के बारे में भी बात करेंगे।
तो हाय गाइस, मैं हूं तृप्ति और आप देख रहे हो Trupti'sTastysweetzncakes। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे ना तो ज़रूर लाइक दीजिए एंड चैनल में पहली बार तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
ये ना फ्रेंड्स एक वेनिला फ्लेवर का केक बनने वाला था, तो केक स्पॉन्ज को मैंने मॉर्निंग में ही बेक कर लिया था और थोड़ा सा ठंडा कर लिया था। ठंडा करने के बाद जो ऊपर का पतला सा क्रस्ट है ना उसको निकाला और जो डोम निकला हुआ था उसको भी मैंने हटाया। और अब आप पूछोगे क्या हटा के उसको फेंक देते हो मैम? जी नहीं, मैं उसको नहीं फेंकती हूँ, मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी उसका क्या यूज़ होता है। और देन अभी क्या करूँगी, इसका थ्री लेयर्स में कट कर देना है। तो टर्न टेबल को रोटेट करते हुए एक सेरेटेड नाइफ के हेल्प से इसका थ्री लेयर्स में कट कर देना है। अब जैसे हमेशा फ्रॉस्टिंग करते हैं ना, टर्न टेबल के ऊपर टिश्यू पेपर मैंने प्लेस किया और उसके ऊपर केक बोर्ड दिया ताकि मेरा केक बोर्ड ना लेफ्ट राइट ऐसा मूव ना हो, एक जगह पे स्टेबल रहे और केक स्पॉन्ज स्टेबल रहे। इसके लिए थोड़ा सा क्रीम लगाया और क्रीम के ऊपर केक, केक का जो लेयर है ना उसको प्लेस किया और इसको मैं अभी सोक कर रही हूँ नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाटर से। ओके, तो मेरे जो क्लाइंट्स हैं ना उनको शुगर सिरप से नहीं अच्छा लगता है क्योंकि फिर वो बहुत ज़्यादा मीठा हो जाता है। इसके लिए मैं नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाटर से इसको सोक किया। और अभी इसका लेयरिंग करेंगे तो जैसे हमेशा करते हैं ना वैसे ही करना है। तो थोड़ा सा मैंने क्रीम लिया है, Non dairy whipping cream, और इसके ऊपर अभी स्प्रेड करेंगे। तो स्प्रेड जो करेंगे ना फ्रेंड्स वो हमेशा इक्वल होना चाहिए, मतलब कहीं पे मोटा कहीं पे पतला वैसा नहीं होना चाहिए। वैसा अगर होगा ना जब केक कटेगा ना अंदर से वो बहुत बुरा दिखता है। तो और क्रीम भी मेरा देखो आप परफेक्टली व्हिप हुआ है। अगर आपको जानना है क्रीम को कैसे व्हिप करना है ना, उसके रिलेटेड वीडियो मैंने शेयर किया है। और ये है ब्लू लगुन फ्लेवर और साइड में इसका बॉटल का पिक्चर मैं दे दूँगी। और बहुत ही यम्मी लगता है गाइस, बहुत ही ज़्यादा यम्मी। और इसके ऊपर मैं अभी दे रही हूँ ढेर सारा डेसिकेटेड कोकोनट। अगर मेरा जो रसमलाई टर्ट केक आपने देखा होगा ना, थ्री क्या five in one dream cake, उसमें मैंने ये यूज़ किया था और मेरे पास ये बच गया था, तो लेयरिंग में मैं इसको दे रही हूँ। बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर इसको ट्राई करो। और सेकेंड लेयर प्लेस किया, ठीक है। तो जो अभी आप देख सकते हो केक के ना गैप्स दिख रहा है ना साइड साइड में, तो वहाँ पे अगर आप चाहो ना तो क्रीम से भी उसको फिल कर सकते हो। बट मैंने क्या किया है पता है, जो डोम निकला था उसको लंबा लंबा स्ट्रिप्स में कट किया और जो गैप्स में ना वो स्ट्रिप्स से उसको फिल किया। इससे क्या होगा, जो क्रीम आपको ज़्यादा जाता है ना, आजकल क्लाइंट्स को जैसे ना क्रीम ज़्यादा पसंद नहीं आता है, तो इसके लिए मैंने ये सोल्यूशन हमेशा करती हूँ। अगर मेरा केक डोम शेप का हो जाता है तो डोम निकालो और जो साइड्स में गैप्स है, गैप्स में आपको ये जो केक स्पॉन्ज है ना उसको फिल कर देना है। गैप्स को फिल करने के बाद फिर थोड़ा सा क्रीम लेके वो उसको सिक्योर अच्छे से कर लेना है, ताकि आगे जब हम दूसरे लेयर्स की आइसिंग करें तो वो बाहर पुश होके निकल ना जाए। अब सेम वे में मैं सेकेंड लेयर्स का भी फ्रॉस्टिंग कर रही हूँ। क्रीम दिया, फ्लेवर दिया, डेसिकेटेड कोकोनट दिया और इसके ऊपर ना मैं थोड़ा सा choco chips, white choco chips भी ऐड करूँगी क्रंच के लिए। मैं हमेशा बोलती हूँ क्रंचीनेस हमेशा चाहिए केक में, क्योंकि केक का जो टेक्सचर होता है ना बहुत सॉफ्ट होता है, तो इसके लिए। अब थर्ड लेयर भी प्लेस करेंगे और ना साइड्स को स्मूथन कर लेंगे ताकि अच्छे से क्रम कोटिंग जैसा हो जाए, क्योंकि लाइट कलर का केक में अगर क्रम कोटिंग नहीं करेंगे ना तो वो बहुत आगे चल के डिस्टर्ब करता है और स्मूथ एंड परफेक्ट फिनिशिंग नहीं आता है। ये छोटी-छोटी बातें ना गाइज हमेशा आप ध्यान में रखिए, मैं हर वीडियोस में बताती हूँ ताकि आप लोगों को वो याद रह जाए। मैं क्या करती हूँ ना गाइज, मुझे जो ऐसा ब्राउन रहता है वो भी मैं निकालती हूँ, क्योंकि मुझे नहीं अच्छा लगता है मेरे क्लाइंट्स को वो ब्राउन पोर्शन देने के लिए। ओके, तो उसको निकालने के बाद अब ये लेयर को भी मैं सोक कर रही हूँ same normal room temperature water से, और इसका भी क्रम कोटिंग अभी अच्छे से कर लेंगे। क्रम कोटिंग इंपॉर्टेंट है। क्रम कोटिंग करने के बाद अगर आपके पास टाइम है देन आप इसको फ्रिज में रख दीजिए दस पंद्रह मिनट के लिए या फिर जितना टाइम है, और नहीं है तो डायरेक्ट मेरे जैसा फ्रॉस्टिंग करिए। ओके, और साइड बाय साइड ना गाइस जो केक बोर्ड है उसको भी ज़रूर क्लीन करिए। क्लीनलीनेस बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो उस दिन तो मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था, इसके लिए मैंने क्रम कोटिंग करने के बाद उसको फ्रिज में नहीं रखा, डायरेक्ट ही मैंने इसको फ्रॉस्टिंग करना शुरू किया। ओके, और इसका फ्रॉस्टिंग के लिए मैंने यहाँ पर दो तरह का क्रीम लिया है, एक पिंक और एक ब्लू। और पहले एक लाइन पिंक का देंगे या फिर ब्लू का देंगे, जैसा आपका मन। मैंने ब्लू का दिया है, देन पिंक, ऐसे ऑल्टरनेट करके राउंड्स में इसको कवर करेंगे केक को। तो साइड्स को पहले कवर कर लेना है, देन टॉप पार्ट को भी सेम वे में कवर कर लेना है। और इसको कवर करने के बाद ना गाइज, अच्छा और एक बात है गाइज, जब तक ये कवर हो रहा है मैं आपसे बात कर लूँ कि आप लोग ना बहुत ज़्यादा पूछते हो प्राइसिंग के बारे में, तो प्राइसिंग रिलेटेड एक वीडियो ना मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है गाइज, ज़रूर उसको देख लीजिए। जो प्राइस मैं लेती हूँ नॉट नेसेसरी उतना प्राइस आपको भी लेना है, आप मेरे से बहुत ज़्यादा भी ले सकते हो या फिर कम भी ले सकते हो। आप कौन सा एरिया पे रहते हो, आपका वहाँ पे रेट क्या चल रहा है, बहुत सारे चीज़ों के ऊपर प्राइसिंग डिपेंड करता है। वैसे तो मैंने ये केक का प्राइस कितना लिया वो एंड में आप लोगों को बताऊंगी, तो आप ना अपना प्राइस खुद से कैलकुलेट करिए और देन क्लाइंट्स को कोट करिए, ठीक है। तो हमेशा अपना खुद का प्राइस होना चाहिए गाइस, किसी और का देख के प्राइस नहीं डिसाइड करना है, क्योंकि वो बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। वो वीडियो का लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज़रूर उसको देखिए। तो आपसे बातें करते करते कवर भी हो गया। अब क्या करना है, एक पैलेट नाइफ के हेल्प से ना धीरे धीरे आपको केक के साइज़ को स्मूथन करना है और ईच बार ना क्लीन करना है। आपका जो पैलेट नाइफ है ना उसको क्लीन ज़रूर करिए, नहीं तो क्या होगा पता है, जो इतने प्यार से हम लोगों ने ऑल्टरनेट करके ऐसा डिज़ाइन बनाया है ना, वो पूरा स्मज हो जाएगा और डिस्टिंग्विश तरीके से दिखेगा नहीं। ब्लू पिंक में मर्ज हो जाएगा, पिंक ब्लू में मर्ज हो जाएगा, तो जैसे लाइंस दिख रहा है ना वो लाइंस नहीं दिखेंगे। तो पहले पैलेट नाइफ से इसको स्मूथन करने के बाद अब एक स्क्रैपर के हेल्प से मैं इसका स्मूथनिंग कर रही हूँ। अगर आपके पास ऐसा स्क्रैपर नहीं है ना गाइस, तो आप कोई भी क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड या फिर कोई भी विजिटिंग कार्ड की हेल्प से भी कर सकते हो। बट अगर आप रेगुलरली काम करते हो, अगर आप एक प्रोफेशनल हो, देन मैं आपको बोलूँगी एक स्क्रैपर आप ले लीजिए। बहुत सारे मिलते हैं मार्केट में, कोई भी केक स्टफ सप्लाई स्टोर में मिल जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो कितना सुंदर ये दिख रहा है, दिख रहा है ना। तो पहले ब्लू देन पिंक और इक्वल लाइंस हुआ है वो इसके लिए, क्योंकि जितना बार मैंने इसको स्मूथनिंग कर रही हूँ उतना बार इसको मैं जो स्क्रैपर है या फिर पैलेट नाइफ है उसको मैं पोंछ रही हूँ, क्लीन कर रही हूँ। साइड में मेरा एक टाइल है जिसके हेल्प से मैं इसको क्लीन कर रही हूँ। बिना क्लीन किए अगर सेम सेम आप इसके ऊपर घुमाओगे ना तो सारे कलर्स आपस में मिक्स हो जाएंगे और मर्ज हो जाएंगे और इतना अच्छा वो नहीं दिखेगा। इसके बाद साइड्स में थोड़ा सा गोल्डन ड्रिप्स देंगे, जिसके लिए मैंने ना रेडीमेड जो ड्रिप्स आते हैं ना गोल्ड ड्रिप्स वो लिया है। आपको बहुत ईजीली जो केक सप्लाई स्टफ स्टोर होता है ना उसमें मिल जाएगा। और आप पहला वाला ड्रिप्स देख सकते हो थोड़ा सा मतलब स्प्रेड हो गया है, वो इसके लिए क्योंकि मैंने बॉटल को ना अच्छे से सेक नहीं किया हुआ था तो वो अच्छे से मिक्स नहीं हुआ था इसके लिए। बट डो नॉट वरी, उसको भी हम लोग बाद में हैंडल कर लेंगे। बस ड्रिप्स देने के बाद इसके ऊपर मैं एन वन नोजल से ऐसे रोजेटा बना रही हूँ ब्लू कलर के क्रीम से। तो उस दिन ना गाइज मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था कि मैं और कुछ डिज़ाइन सोचूं। उस दिन मुझे चार केक्स बनाने थे, सिक्सटीन cakescicles बनाने थे, सिक्सटीन कप केक्स बनाने थे, एक बनाना वॉलनट केक बनाना था। अगर वो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा, उसमें मैंने पूरा शेयर किया हुआ है आप लोगों के साथ कैसे मैंने वो इतना बड़ा ऑर्डर अकेले घर के काम करते हुए कंप्लीट किया था। ओके, एंड देन शूटिंग भी किया था आप लोगों के लिए इंडिविजुअल ये वीडियोस भी। इसके लिए आप देख सकते हो बाद बार मतलब बीच बीच में मैं ऐसे साइड हो रही हूँ, मैं वो देख रही हूँ कि दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है कैमरे में, इसके लिए। तो ये बहुत ईजी सा डिज़ाइन है गाइज। और अभी वो साइड में जो थोड़ा सा फैला हुआ था ना गोल्डन कलर का क्रीम, उसको मैं आ, क्या बोलते हैं स्क्रैपर के हेल्प से निकाल रही हूँ। तो अब बात करते हैं इसका प्राइस के बारे में। उससे पहले और थोड़ा सा डेकोरेट करते हैं सिल्वर पॉल से। और ये केक का वेट था गाइस वन किलोज़ का। और ये केक मैं अपने जो फ्रेंड्स हैं उनके लिए बनाई थी जो कि फ्रेंडशिप डे सेलिब्रेट कर रहे थे। तो इसके लिए मैंने इसका प्राइस कुछ भी नहीं लिया था, बट वैसे अगर क्लाइंट्स को देना होता तो फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ में इसका चार्ज करती।
तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो ना तो लाइक शेयर करिए, कुछ डाउट है तो ज़रूर COMMENT करिए और चैनल में पहली बार तो SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस करिए। So till you next time, bye, take care, spread happiness around the world.